आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव की स्टेटमेंट है write in terms of iota. First part है स्क्वायर रूट माइनस वन और साथ में है बी। मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में ही बता दिया था, जब आपके पास स्क्वायर रूट में आ जाता है माइनस वन तो उसकी वैल्यू है आपके पास सिर्फ और सिर्फ एयोटा। और अगर आप बोथ साइड्स पर स्क्वायर ले लेते हो, मतलब कि स्क्वायर आप यहाँ पर ले रहे हो, iota square is equal to minus one आ जाएगा। सो आपके पास यहाँ पर है अंडर रूट माइनस वन, इसका मतलब ये है कि आप इसकी जगह पर एयोटा लिख सकते हो क्योंकि ये एयोटा की वैल्यू है। सो मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ एयोटा और साथ में आ जाएगा बी, और इसके सामने आपने इस तरह से तीन डॉट्स लगा के क्या लिख लेना है, iota is equals to square root minus one, ताकि क्लियर हो जाए कि आपने क्यों इस वजह से लिखा है, यहाँ पर क्यों इस तरह से लिखा है। अब आपको क्लियरली समझ आ गई होगी कि एयोटा के टर्म्स में लिखने का मतलब क्या है, मतलब कि जहाँ जहाँ एयोटा की वैल्यू मौजूद है उसको आपको एयोटा के साथ रिप्लेस कर देना है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने पार्ट नंबर टू की तरफ। पार्ट नंबर टू है हमारे पास स्क्वायर रूट माइनस फाइव। एक बात याद रखिएगा, जब भी स्क्वायर रूट के अंदर माइनस आ जाता है आपको पता होना चाहिए ये एक कॉम्प्लेक्स नंबर है फॉर श्योर, ठीक है। अब आपको करना क्या है, माइनस वन को अलहदा कर लो, मल्टीप्लाई बाय फाइव, मतलब कि माइनस वन फाइव ज़ार माइनस फाइव ही आएगा ना। अब आपको क्या करना है, स्क्वायर रूट माइनस वन अलहदा multiply by square root five अलहदा, मतलब कि इस माइनस वन के लिए इसको अलहदा कर दिया अंडर रूट को और फाइव के लिए अलहदा कर दिया। अब आप जानते हो कि हमारे पास जहां पर भी अंडर रूट माइनस वन आता है, मतलब कि इसकी वैल्यू क्या है, एयोटा है। सो मैं यहाँ पर क्या करूंगी, इसकी जगह पर लिख दूंगी एयोटा और साथ में आ जाएगा स्क्वायर रूट फाइव। ये क्या हो गया, write in terms of iota. आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, स्क्वायर रूट फाइव और एयोटा इसके बाद में आ जाएगा, ठीक हो गया। अब चलते हैं हम पार्ट नंबर थ्री की तरफ। पार्ट नंबर थ्री के लिए नेक्स्ट पेज निकाल लेते हैं। पार्ट नंबर थ्री है square root minus sixteen over twenty five, ठीक है, square root minus sixteen over twenty five. मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जब भी नेगेटिव आपके पास स्क्वायर रूट के अंदर आता है आपको माइनस वन को अलहदा कर लेना है और बाकी वैल्यू को अलहदा कर लेना है, क्योंकि माइनस वन को आप जब भी किसी के साथ मल्टीप्लाई करते हो ना, सिर्फ और सिर्फ एक फ़र्क पड़ता है कि उस वैल्यू के अंदर माइनस का इजाफा हो जाता है। अब आपको क्या करना है, स्क्वायर रूट माइनस वन को अलहदा कर लेना है, multiply by square root sixteen over twenty five को अलहदा कर लेना है। आप अच्छी तरह से जानते हैं माइनस वन किसकी वैल्यू है, तो minus one square root value है एयोटा की। सो मैं इसकी जगह यहाँ पर क्या लिख दूंगी, एयोटा लिख दूंगी। सिक्सटीन का स्क्वायर रूट लेंगे तो फोर आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट लेंगे तो फाइव आ जाएगा, मतलब कि हमारे पास आंसर आया फोर ओवर फाइव एयोटा। ये हो गया हमारा तीसरा पार्ट। अब चलते हैं हम अपने फोर्थ पार्ट की तरफ। फोर्थ पार्ट है हमारे पास square root one over minus four. अब एक बात याद रखिएगा, माइनस नीचे हो या ऊपर हो, स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि टीचर यहाँ पर तो माइनस नीचे आ गया है। आपने परेशान नहीं होना, चाहे माइनस ऊपर है चाहे माइनस नीचे है, इसका मतलब यही है कि ये माइनस इस पूरी वैल्यू के लिए है। सो आपको क्या करना है, दोबारा से वही काम करेंगे, माइनस वन अलहदा हो जाएगा, वन ओवर फोर अलहदा हो जाएगा और स्क्वायर रूट। अब स्क्वायर रूट माइनस वन अलहदा और स्क्वायर रूट वन ओवर फोर अलहदा। ठीक है, हमारे पास क्या वैल्यू आ गई, iota is equals to minus one का स्क्वायर रूट। सो मैं यहाँ पर क्या करूँगी, माइनस वन स्क्वायर रूट की जगह पर लिखूंगी iota multiply by square root one over four का जब लोगे तो आपके पास आ जाएगा वन ओवर टू। सो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, one over two iota. Write in terms of iota का आंसर ये आ गया। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट। इसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, जो कि बहुत ईजीएस्ट क्वेश्चन है। अगर आपने मेरी वो वीडियो देखी है जिसमें मैंने आपको ऑपरेशंस ऑन कॉम्प्लेक्स नंबर समझाया, समझाया था, तो आज का ये क्वेश्चन आपके लिए इसी तरह से है कि जिस तरह आप एक प्रैक्टिस कर रहे हो, बहुत आसान होने वाला है। मैंने कमेंट सेक्शन में, अ, डिस्क्रिप्शन में और साथ ही साथ आई बटन में लिंक डाल दिया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी थी तो आज देख लें, ताकि ये वाले जितने भी क्वेश्चन हैं ना आप इजीली जो है वो करते जाओ। आपके पास पहला कॉम्प्लेक्स नंबर है सेवन और नाइन, दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर उन्होंने दिया हुआ है थ्री और माइनस फाइव। जब भी इस तरह से पेयर्स की फॉर्म में कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखा जाता है तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब है सेवन प्लस नाइन एओटा, ठीक है, फिर प्लस थ्री प्लस और ये माइनस फाइव है ना, माइनस फाइव का एओटा। आप कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे होंगे ये आपने इस तरह से क्यों किया है, क्योंकि ये माइनस फाइव यहाँ पर था, इस वजह से माइनस फाइव एओटा मैंने ब्रैकेट में डाल दिया है। आप इसको इस तरह से भी कर सकते हो, बाद में आगे जाके हम इसको प्लस माइनस कर देंगे। और अगर आप इसको डायरेक्टली लिख देते हो, मतलब कि पहली ही स्टेप में प्लस माइनस, यहाँ पर माइनस फाइव एओटा, पहली स्टेप में लिखते हो थ्री माइनस फाइव एओटा, तब भी कोई मिस्टेक नहीं निकाली जाएगी। बेसिकली ये मैंने उन स्टूडेंट्स के लिए बोला है जो कि कहते हैं कि टीचर जो जनरल फॉर्म है वो तो है ए प्लस बी एओटा, तो आपने यहाँ प्लस की जगह माइनस लगा दिया, जनरल फॉर्म खराब हो गई। सो उनके लिए बता रही हूँ कि अगर आपके पास इस तरह से वैल्यू आ रही है, प्लस वैसे फॉर्मूले में प्लस ही होता है, लेकिन अगर बी की वैल्यू नेगेटिव है ना तो आप प्लस माइनस करके उसको माइनस कर लेते हो। सेंटर में हमारे पास प्लस था, so plus three plus minus minus five iota. अब आप रियल को रियल में और इमेजिनरी को इमेजिनरी में ऐड करवाओगे। अब रियल पार्ट यहाँ पर वो होते हैं जिनके पास एओटा नहीं होता, मतलब कि फाइव और सेवन और थ्री, सेवन पर प्लस थ्री करेंगे तो टेन आ जाएगा। और इमेजिनरी पार्ट वो होते हैं जिनके पास एओटा होता है, मतलब कि हमारे पास क्या है, नाइन माइनस फाइव एओटा, नाइन में से जब माइनस करेंगे फाइव को तो आ जाएगा प्लस फोर एओटा। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसके बाद हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। और अगर आप चाहो तो आप इसको दोबारा से इस पेयर्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट करवा सकते हो जिस फॉर्म में आपको क्वेश्चन मिला था। सो पेयर की फॉर्म में लिखोगे तो आप लिखोगे टेन कॉमा फोर। पेयर इसी तरह लिखते हैं ना, मतलब कि आप एओटा को शो नहीं करते, आप कोमा की सूरत में ए और बी की वैल्यूज़ को लिख देते हो। चाहे आप कॉम्प्लेक्स नंबर को इस फॉर्म में लिखो, चाहे आप इस फॉर्म में लिखो, दोनों का मतलब सेम होता है। इसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर उन्होंने हमें एडिशन का ऑपरेशन परफॉर्म करना बताया है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर उन्होंने हमें सब्ट्रैक्शन का ऑपरेशन जो है वो परफॉर्म करना बताया है। एट और माइनस फाइव, माइनस माइनस सेवन और फोर। ठीक हो गया। सिंपली क्या करेंगे, इसको सीधा करके लिख लेते हैं। हमारे पास क्या आएगा, एट माइनस फाइव एओटा। इसी तरह माइनस के बाद मैं हमेशा मैं एक ब्रैकेट यूज़ करती हूँ और आपको भी कहती हूँ हमेशा ब्रैकेट लगाया करें। यहाँ पर आएगा minus seven plus four iota. अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, eight minus five iota minus minus plus seven minus plus minus four iota. Real को रियल में, इमेजिनरी को इमेजिनरी में सॉल्व करवाएंगे। जब भी आप सब्ट्रैक्शन या एडिशन का ऑपरेशन परफॉर्म करते हो कॉम्प्लेक्स नंबर के ऊपर, तो आप रियल को अलहदा सॉल्व करते हो और इमेजिनरी को अलहदा। ऑपरेशंस ऑन कॉम्प्लेक्स नंबर की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट थी, वो लाजमी तौर पर देखिएगा। अब यहाँ से रियल पार्ट है हमारा एट और सेवन। जब आप एट को सेवन के अंदर प्लस करवाओगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह से हमारे पास इमेजिनरी पार्ट है माइनस फाइव माइनस फोर, तो minus five minus four minus nine iota. कुछ स्टूडेंट्स इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं। बात ये नहीं है कि आपको करना नहीं आता, बात यह है कि जब आप कर रहे होते हो ना तो आपके माइंड में कंफ्यूजन आ जाती है। आपने खुद अगर नहीं सॉल्व कर पा रहे ना, आप कैलकुलेटर पकड़ो, माइनस फाइव माइनस फोर लिखो, माइनस नाइन ही आएगा। सो आप माइनस नाइन एओटा ईजिली लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवन भी हो गया। अब क्वेश्चन नंबर एट से जो है वो मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन स्टार्ट हो रहा है, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम हो या कोई कंफ्यूजन कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। Thank you so much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।